कर्नाटक कांग्रेस के विधायक के बेशर्म बोल और महिला सम्मान पर चोट का असर दिल्ली की सियासत में साफ दिख रहा है। हर दल के नेताओं ने कांग्रेस से जवाब मांगा है और यहां तक कि कांग्रेस के पास अपने विधायक के बचाव के लिए एक भी दलील नहीं है।
आश्चर्य होता है कि हमारे राज्य के सदनों में ऐसे लोग बैठे हुए हैं जिनकी महिलाओं के प्रति मन में न कोई आदर है, न कोई सम्मान है, और कैसे मूल्यों और सिद्धांतों के साथ इन्होंने अपना जीवन यापन किया है। मुझे लगता है कि जिन लोगों ने इन्हें चुनकर भेजा है, निश्चित रूप से उन्हें विचार करना चाहिए अपने निर्णय के ऊपर, और जो संबंधित पार्टी है उसको ऐसे विधायकों के ऊपर सख्त से सख्त कार्रवाई भी करनी चाहिए ताकि पूरे देश में एक संदेश जाए।
बहुत ही शर्मनाक बयान है और इनको देश की हर महिला से माफी मांगनी चाहिए। और मुझे दुख इस बात का होता है, ये इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स देश की महिलाओं की बात, कर्नाटका की महिलाओं की बात रखने जाते हैं और इतनी सीरियस ऑफेंस को मजाक बनाते हैं। जो मेंटल ट्रॉमा से एक महिला गुजरती है उसको दरकिनार कर कर, उसका छोटा सा मजाक बनाकर आप लोग पूरे सदन में हंस रहे हैं, शर्मनाक है, माफी मांगे। और मैं खास करके स्पीकर से भी कहूंगी माफी मांगे, जिस तरीके से वो हंस रहे हैं जब वो ये ये आ, ऐसी भाषा का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो ये देश की महिलाओं का इंसल्ट करना बंद करें और उनके दुख को इस तरीके से मजाक बनाना बंद करें।
मैं क्या संदेश दे सकती हूँ? मुझे शर्म आती है कि ऐसे लोग, ऐसे सोच के लोग पार्लियामेंट में या असेंबली में बैठे हुए हैं। ये शर्म की बात है, हमारे देश के लिए शर्म की बात है। Shameful behaviour, shameful action. Whoever these people belong to, whichever party, the party must deal with them and take very, very strict actions so that it's an example for others not to even think of such things.
जो है वो सबसे बेहतर तो ये है कि जो ग्रैंड ओल्ड पार्टी के नेता लोग हैं ये बताएं कि उनकी पार्टी के लोगों का कितना अच्छा जो है वो संस्कार है, संस्कृति है, और जिस संस्कार और संस्कृति को इनकी पार्टी के लोगों ने उन्हें सिखाया पढ़ाया है।
भद्र बात कहना नहीं चाहिए था, इससे अनफॉर्चुनेट। और वो बहुत एक्सपीरियंस आदमी है, दो बार स्पीकर थे, मिनिस्टर थे, और वो बड़ी लंबी उनकी पॉलिटिक्स में छलांग है, लेकिन वो किस सर क्यों बोले मुझे समझ में नहीं आता। तो खैर अब माफी मांगे हैं तो अब हो गया। अब माफी मांगने के बाद उसको वहां पर छोड़ दीजिए, फिर उसको बहुत लंबित करने में कोई नहीं। लेकिन ऐसी बातें नहीं करना, मैं नहीं चाहता ये ऐसी बातें करे, इसका कोई अप्रिसिएशन नहीं, लोग सभी कंडेम कर रहे हैं, इसीलिए उन्होंने खुद को माफी मांगा है, तो बात अब वो बंद हो गई।